हर हर महादेव। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ घर में नित्य भगवान शंकर की पूजा कैसे करें। शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय, दूध चढ़ाते समय, चंदन लगाते समय, बिल्वपत्र लगाते समय और आरती करते समय किन किन मंत्रों का हमें उच्चारण करना चाहिए। संपूर्ण वीडियो देखिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसे ही हमारे हिंदू धर्म से संबंधित समस्त देवी देवताओं के पूजन मंत्र आपको मिलते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सभी घरों में पराए भगवान शंकर शिवलिंग के रूप में विराजमान रहते हैं। गणेश जी, माता पार्वती, कार्तिकेय, पूरा परिवार उनका रहता है। तो कैसे उनकी पूजन करना चाहिए? सबसे पहले आप स्नान इत्यादि करके जब भी पूजन करने बैठे तो भगवान को सबसे पहले ध्यान करना चाहिए। तो ये मंत्र है, इसको बोल करके आप ध्यान करें। कैसे बोलेंगे मंत्र? ध्याये नित्यं महेशं रजतगिरिनिभं चारुचंद्रावतंसं रत्नाकल्पोज्ज्वलांगं परशु मृगवरा भीतिहस्तं प्रसन्नं पद्मासीनं समन्तात् स्तुतममरगणैर्व्याघ्रकृत्तिं वसानं विश्वाद्यं विश्ववन्द्यं निखिलभयहरं पंचवक्त्रं त्रिनेत्रं। कैसे बोलेंगे इस पूरे श्लोक को? ध्याये नित्यं महेशं रजतगिरिनिभं चारुचन्द्रावतंसं रत्नाकल्पोज्ज्वलाङ्गं परशुमृगवरा भीतिहस्तं प्रसन्नं पद्मासीनं समन्तात् स्तुतममरगणैर्व्याघ्रकृत्तिं वसानं विश्वाद्यं विश्ववन्द्यं निखिलभयहरं पंचवक्त्रं त्रिनेत्रं। इस प्रकार ध्यान करना चाहिए। ध्यान करने के बाद में सबसे पहले भगवान शंकर को जल से स्नान कराना चाहिए। जल से स्नान कराने के बाद में अगर आपके पास दूध है, अगर आप दूध से स्नान कराना चाहते हैं तो ये मंत्र बोल करके आपको भगवान शंकर के ऊपर दूध चढ़ाना चाहिए। कैसे बोलेंगे इस मंत्र को? कामधेनु समुद्भूतं सर्वेषां जीवनं परं पावनं यज्ञहेतुश्च पयः स्नानार्थमर्पितम्। ये मंत्र बोल करके भगवान शंकर के ऊपर दूध चढ़ाना चाहिए। अगर आप दही से स्नान कराना चाहते हैं तो दही से स्नान कराते समय इस मंत्र को बोलना चाहिए।
पयसस्तु समुद्भूतं मधुराम्लं शशिप्रभं दध्यानीतं मया देव स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम। ये मंत्र बोल करके दही से स्नान कराना चाहिए। अगर आप पंचामृत से स्नान कराना चाहते हैं, दूध, दही, घी, शहद और शक्कर मिला करके, तो आपको इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। ये मंत्र कैसे हैं? पंचामृतम मया नीतम पयोदधि घृतम मधु शर्करया समायुक्तम स्नानार्थम प्रतिगृह्यताम। इस मंत्र को बोल करके पंचामृत से स्नान कराना चाहिए। उसके बाद में आपको पूरे परिवार को शुद्ध जल से स्नान कराना चाहिए। शुद्ध जल से स्नान कराने के बाद में भगवान को चंदन लगाना चाहिए। चंदन लगाते समय इस मंत्र को बोलना चाहिए, श्रीखंडम चंदनम दिव्यम गंधाढ्यम सुमनोहरम विलेपनम सुरश्रेष्ठ चंदनम प्रतिगृह्यताम। यह मंत्र बोल करके चंदन लगाएं। उसके बाद भगवान शंकर के ऊपर चावल जो होते हैं वो चढ़ाने चाहिए इस मंत्र को बोल करके। अक्षताश्च सुरश्रेष्ठ कुंकुमाक्ता सुशोभिता मया निवेदिता भक्त्या गृहाण परमेश्वर। इस मंत्र को बोल करके भगवान शंकर के ऊपर आप पुष्प चढ़ाएं। इसके बाद में भगवान शंकर के ऊपर आप बिल्व पत्र चढ़ाएं, तो बिल्व पत्र चढ़ाते समय आपको इस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। त्रिदलम त्रिगुणाकारम त्रिनेत्रम च त्रयायुधम त्रिजन्म पाप संहारम बिल्वपत्रम शिवार्पणम। भगवान को बिल्वपत्र चढ़ाना चाहिए। इसके बाद में भगवान को भोग लगाएं और भोग लगाने के बाद में भगवान को आरती इस मंत्र से आपको करनी चाहिए। मंत्र कैसे हैं? कर्पूर गौरम करुणावतारम संसारसारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। इस मंत्र को बोल करके आरती करें। इसके बाद में क्षमा प्रार्थना मंत्र इस प्रकार आप करें। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधु च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। इस मंत्र को बोल करके सभी देवताओं की प्रार्थना करनी चाहिए। तो ये संक्षिप्त विधि आपको मैंने बताई है। कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।